Welcome my very very precious Libras. कैसे हैं आप सब Libras? I really do hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे स्टेट ऑफ माइंड में होंगे। और ये आपकी 2025 की रीडिंग है। इस रीडिंग में हम ग्लिम्स देखेंगे कि 2025 आपका कैसा रहने वाला है, क्या ब्लेसिंग्स हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं और क्या चैलेंजेस हैं और क्या लेसन्स हैं। तो दोनों एस्पेक्ट्स को हम डिस्कस करेंगे, good aspects as well as जो अगर कुछ चैलेंजिंग होने वाला है तो वो भी देखेंगे, आपके लेसन्स क्या हो सकते हैं, ब्लेसिंग्स क्या हैं और पॉजिटिव चीज़ें क्या हैं, ये सारी चीज़ें हम इस रीडिंग में डिस्कस करेंगे। और रीडिंग के स्टार्टिंग में थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा because energy built up होने में थोड़ा सा टाइम लगता है और जैसे जैसे आप रीडिंग में आगे जाएंगे आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है। और um, मैं जब आपकी एनर्जीज़ में टैप इन कर रही थी लिब्रास, जब आपके कार्ड शफल कर रही थी और you know आपकी एनर्जीज़ में टैप इन कर रही थी, तो मुझे जो बहुत ही मेरे इंट्यूशन ने जो मुझे बताया, जो मुझे जिस टाइप की ज़िंदगी आपकी दिखी है 25 में, एक सबसे प्लस पॉइंट ये दिख रहा है कि 25 में मटेरियलिस्टिकली आप अच्छा करेंगे। अ, मतलब कि when it comes to पैसा या करियर, स्पेशली लिब्रास आपके लिए पैसा और करियर वाला जो सेगमेंट है वो बहुत ही अच्छा दिखा था। और जो इमेजेस मेरे सामने आई थी वो ऐसी थी कि आप जो ख़रीदना चाह रहे हो आप ख़रीद रहे हो। I know ये बहुत ही छोटी सी बात आपको लग सकती है कि ओ ये क्या प्रेडिक्शन है, बट येस ये प्रेडिक्शन है। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि जो आप ख़रीदना चाह रहे हो आप ख़रीद पा रहे हो, आप अपनी विशेस को कंप्लीट कर पा रहे हो, जहाँ पे आप ट्रैवल करने जाना चाहते हो आप कर पा रहे हो, because financially आप वो अफोर्ड कर पा रहे हो। चाहे वो फाइनेंसेस आपके खुद के कमाए हुए हों या फिर आपको कहीं से मिले हों, doesn't matter, but materialistically this year is looking really good. तो um, यस, तो I think अगर आप बहुत टाइम से सोच रहे हो कि मुझे कार ख़रीदनी है, बहुत टाइम से सोच रहे हो मुझे घर ख़रीदना है या फिर मुझे you know ये ड्रेस ख़रीदनी है, <laughs> I don't know, तो उस चीज़ में um, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। यू यू आर लाइक कि आप वो चीज़ खरीद पाएंगे जो आप खरीदना चाहते हैं। सो फाइनेंसेस आपके अच्छे दिख रहे हैं। और एक जो चीज़ uh, मैंने देखी थी um, आपकी एनर्जीज़ में, वो था कि you are very prone to addictions. इस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है 25 में कि आप बहुत जल्दी एडिक्ट हो सकते हैं किसी चीज़ का। अब वो सब्सटेंस भी हो सकता है, वो पर्सन भी हो सकता है। तो एडिक्शन से थोड़ा सा आपको बच के रहना है। You know कि आप ये सोच रहे हो कि फॉर एग्जांपल आप ये सोच रहे हो कि चलो स्मोक करके ट्राई, स्मोक करना ट्राई करते हैं, स्मोकिंग ट्राई करते हैं, बट um, आपको कुछ दिनों में रियलाइज़ होगा कि आप एक्चुअली एडिक्टेड हो रहे हो उससे। तो you need to be really careful when it comes to addiction. Addiction phone का भी हो सकता है, सब्सटेंस का भी हो सकता है, किसी भी चीज़ का हो सकता है। ये चीज़ एक थोड़ी सी है जो आपको ध्यान रखनी है। और क्या है यहाँ पे टेन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है।
बहुत ही अलग नोट पे, अ, बहुत ही अलग नोट पे आपका साल शुरू होते हुए दिख रहा है, या फिर टाइम फ्रेम को साइड में रखते हैं। टेन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। टेन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी बता रही है कि 2025 में आप मेजर एंडिंग्स को एक्सपीरियंस करोगे। या तो आप 24 में ही कर चुके हो और आप उसकी एनर्जीज को कैरी करके 25 में कदम रख रहे हो, या तो आप 25 में कुछ एंडिंग्स एक्सपीरियंस करोगे। और, अम, ये एंडिंग्स आपको ऐसा फील हो सकता है कि ये चीज़ मुझे काफ़ी टाइम से परेशान कर रही थी, या फिर ये प्रॉब्लम मुझे काफ़ी टाइम से परेशान कर रही थी, अब फाइनली चलो इससे छुटकारा मिल गया, वैसी वाली एनर्जी है। तो आप, एक तो आपको बुरा लग रहा है कि ये कुछ एंडिंग है जो आपकी लाइफ में हुई है, but at the same time आप काफ़ी ज़्यादा रिलीफ भी फील कर रहे हो कि चलो फाइनली ये चीज़ ख़त्म हुई, फाइनली ये चीज़ एंड हुई। तो किसी, कोई चीज़ फुल सर्कल आ रही है, कोई चीज़ मेजर एंडिंग है आपकी लाइफ में जो आप एक्सपीरियंस कर रहे हो, या तो I think आप ऑलरेडी अभी कर रहे होंगे या करने वाले हैं। और उसके बाद में फोर ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। अम, बहुत ही अच्छी लाइफ स्टोरी आपकी यहाँ पे दिख रही है। इवन दो हम थीम देख रहे हैं, टेन ऑफ सॉर्ड्स यहाँ पे एंडिंग हुई, फोर ऑफ सॉर्ड्स यहाँ पे हीलिंग चल रही है। तो, अम, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अब जब आप नए साल में कदम रखेंगे तो आप बहुत ही ज़्यादा हीलिंग एनर्जी में रहेंगे। आप किसी चीज़ से हील कर रहे हो, आप किसी चीज़ से मूव ऑन कर रहे हो, और, अम, आप, अ, उस चीज़ को भुलाने की कोशिश कर रहे हो, उस चीज़ को डाइजेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो। तो यहाँ पे ये दोनों कार्ड सेम सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जहाँ पे एंडिंग होगा और हीलिंग होगा। अब फोर ऑफ सॉर्ड्स ये बता रहे हैं कि जो चीज़ आपको ये एंडिंग की जो पेन आपने फील किया था, जो तकलीफ़ आपने फील की थी, ये तकलीफ़ आपकी बहुत आगे तक नहीं जाएगी, because what is happening is कि, अ, ये चीज़ आपको मैटर भी नहीं कर रही है। आप 2025 में कुछ महीने, अम, आगे बढ़ेंगे तो ये चीज़ आपको मैटर भी नहीं करेगी कि कुछ एंडिंग हुई है मेरी लाइफ में, मैंने कुछ खोया है लाइफ में। ये टॉपिक आपकी लाइफ से डिसअपियर हो जाएगा, ये टॉपिक एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, ये जो पेन है ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो अगर अभी आपको कोई चीज़ बॉदर कर रही है कि मैं परेशान हूँ क्योंकि मेरी लाइफ में ऐसा हुआ, मैं परेशान हूँ क्योंकि किसी ने बिट्रे किया, मैं परेशान हूँ कि मेरी जॉब में ऐसा हो गया, मैं परेशान हूँ कि मेरी हेल्थ ऐसी थी, तो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि ये चीज़ आपके लिए मैटर भी नहीं कर रही है। जो चीज़ आपको अभी परेशान कर रही है वो मैटर भी नहीं करती, वो एग्जिस्ट भी नहीं करती है दूर दूर तक आपकी लाइफ में, और आप उससे हील कर लेंगे। एंड, um, जो हुआ वो हुआ, अब वो चीज़ अब, अब अभी आप अभी, um, आज से 5 साल पहले आपके साथ कुछ बुरा हुआ था, क्या आप उस चीज़ को कैरी करके चल रहे हो? नहीं कर रहे हो ना। <laughs> तो वैसी एनर्जी कि you are not going to carry this energy forward. जो हुआ वो हो गया, आप भूल चुके हो और आप हील कर चुके हो। उसके बाद we have eight of cups की energy and we have, um, एट ऑफ वांस की एनर्जी। अब एक बहुत ही मज़ेदार चीज़ जो आपकी लाइफ में 2025 में हो रही है वो ये हो रही है कि यहाँ पे एट ऑफ कप्स है और यहाँ पे एट ऑफ वांस है। आपको किसी जगह से मूव ऑन करने में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, निकलने में प्रॉब्लम आ सकती है, बट जैसे ही आप इस एनर्जी से निकलोगे आपकी लाइफ ड्रास्टिकली चेंज हो जाएगी। You need to understand this message, okay? ये थोड़ा सा डीप जा रही है आपकी रीडिंग। Um, एट ऑफ कप्स ये बता रहा है कि आप किसी जगह से मूव ऑन कर रहे हो जहाँ पे आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिला था। आपने कॉन्शियस डिसीजन लिया है कि मुझे यहाँ पे सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा है, अब मुझे यहाँ से निकलना है, मूव ऑन करना है। मे बी कुछ इश्यूज आए हों उस जगह पे, मे बी आपको, आप जो डिज़र्व करते हो वो चीज़ उस जगह पे नहीं मिली हो, चाहे वो करियर है, चाहे वो फैमिली है, चाहे वो रिलेशनशिप है, कुछ भी है। तो आप डिसाइड करते हो कि आपको इस जगह से निकलना है, पर निकलना इतना आसान नहीं है, ये डिसीज़न लेना इतना आसान नहीं है। बट एक बार आप निकल गए तो यहाँ पे आपकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा स्पीड से चेंज होगी। आप ये नोटिस करोगे 2025 में कि वो मूव ऑन करना, उस जगह से निकलना, उस स्टेट ऑफ माइंड से निकलना मुश्किल हो रहा है, पर जैसे ही हम निकले वैसे ही हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़े सारे पॉजिटिव चेंजेस आने लग गए। एट ऑफ वांस, जल्दी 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 से चीज़ें हो रही है आपकी लाइफ में। तो क्या हो रहा है, फॉर एग्जांपल, फॉर से कि मैं अब बहुत ही महीनों से डिप्रेशन में हूँ, मैं हूँ नहीं पर मैं <laughs> आपको एग्जांपल दे रही हूँ कि मैं बहुत ही महीनों से डिप्रेशन में हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कुछ भी कर नहीं पा रही हूँ, लोग आगे निकल रहे हैं, मैं लाइफ में कुछ नहीं कर पा रही, मैं खुश नहीं हूँ, ये चीज़ मुझे परेशान कर रही है, बॉदर कर रही है, इतने महीने हो गए, मैं डिप्रेस्ड फील कर रही हूँ। बट एक टाइम ऐसा आता है कि मैं उस डिप्रेशन से निकल जाती हूँ और जैसे ही उस डिप्रेशन से मैं निकलती हूँ मेरी लाइफ में इतनी सारी पॉजिटिव चीज़ें होने लगती हैं कि मैं ये फील ही नहीं करती हूँ कि पिछले मेरे इतने महीने वेस्ट हो गए, क्योंकि अब इतनी जल्दी जल्दी चीज़ें हो रही है, इतनी जल्दी जल्दी लाइफ आगे बढ़ रही है, लाइफ मुझे रिवॉर्ड कर रही है कि अब मैटर नहीं करता कि पहले क्या हुआ था। अब आ, इन चारों कार्ड को देख के आपकी 2025 की थीम क्या है, ये है कि यस आपने कुछ डिफ़िकल्ट टाइम देखा होगा, यस आपने लेसन्स लर्न किए होंगे, यस आपको कुछ फेलियर मिला होगा, किसी ने आपको बिट्रे किया होगा, लाइफ का कोई ना कोई एस्पेक्ट मेस्ड अप था, वो आपको बहुत ज़्यादा बॉदर कर रहा था, उसकी आपको टेंशन थी, उसका आपको बुरा लग रहा था। But 2025 is going to change that energy forever. आपको, आप ये भी सोचोगे नहीं बैठ के कि मेरे साथ कुछ गलत हुआ था, आप बैठ के एक बार भी ये नहीं सोचोगे कि यार मेरा इतना टाइम वेस्ट हो गया, because इतनी सारी अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ आपको ऑफर करने वाली है कि मैटर नहीं करेगा कि 24 में क्या हुआ था, मैटर नहीं करेगा कि जनवरी में क्या हुआ था, मैटर नहीं करेगा कि लास्ट ईयर क्या हुआ था, 3 साल पहले क्या हुआ था। तो आपकी लाइफ आपको इतने सारे पॉजिटिव चेंजेस दे रही है कि मैटर नहीं कर रहा है कि पास्ट में क्या हुआ था, किसने क्या किया, कुछ भी मैटर नहीं करता है। You are, you know bathing into new energies और एक्साइटिंग एनर्जीज।
तो एक चीज़ तो आप अश्योर रहिए इस चीज़ को लेके कि पुरानी प्रॉब्लम्स तो नहीं है यहाँ पे, पुरानी चीज़ें मैटर नहीं करती हैं। अब ये हम बोल सकते हैं कि हो सकता है 25 नए चैलेंजेस लेके आए, <laughs> बट पुराने चैलेंजेस तो एग्जिस्ट नहीं करते हैं, पुरानी प्रॉब्लम्स एग्जिस्ट अब नहीं करती है। ओके, और उसके बाद में सन है। Okay, oh my god, okay, so हमारे पास में बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। ऐसी आपकी लाइफ स्टोरी दिख रही है 25 की। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि आप जैसे ही ये बेकार एनर्जी से निकले वैसे ही लाइफ जल्दी जल्दी से चेंज होने लग गई, अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, पॉजिटिविटी आ रही है, अबंडेंस आ रहा है। और यहाँ पे सन आया है, the ultimate positive card. Sun अगर हम ईयरली प्रिडिक्शन के बेसिस पे देखें, sun is the most positive card, happiest card, abundant card. जहाँ पे सन होता है वहाँ अबंडेंस होता है, पैसा होता है, हैप्पीनेस होती है, सब कुछ होता है। ये एक कंप्लीट पैकेज है जो लाइफ आपको दे सकता है। और यहाँ पे लिखा भी है work will be done fastly, बहुत जल्दी जल्दी आपके काम बनेंगे। तो आप इस सन को एक्सपीरियंस करोगे और एक पॉइंट ऐसा रहेगा, मेरे ख्याल से ये मार्च या अप्रैल में होना चाहिए, जब आपकी लाइफ ऐसी जगह पे स्टैंड करेगी जहाँ पे आपको लगेगा कि आप डार्कनेस से निकल गए हो। Because यहाँ पे टेन ऑफ सॉर्ड्स की अगर हम एनर्जी को देखें तो बहुत डार्क एनर्जी है, फिर एट ऑफ कप्स की एनर्जी को देखें तो यहाँ भी डार्क है। अब जब आप इस चीज़ से मूव ऑन कर रहे थे तो यहाँ पे मून था, मून डार्कनेस बता रहे कि अंधेरा है, हमें दिख नहीं रहा कि आगे क्या होने वाला है लाइफ में, हम बड़े कंफ्यूज्ड हैं, मुझे नहीं पता है कि लाइफ में आगे क्या होगा। बट यहाँ पे सन आया और सन ने आपकी पूरी एनर्जीज को यहाँ पे चेंज कर दिया, अबंडेंस और पॉजिटिव पॉजिटिविटी दिख रही है और बहुत ही पावरफुली आप अपनी लाइफ में स्टैंड करो, अपने अच्छे टाइम को चेरिश कर रहे हो। तो बहुत ही एक लंबा समय जहाँ पे आ, आपकी लाइफ बहुत ही अच्छी दिख रही है और आपकी लाइफ में टोटल सेटिस्फैक्शन दिख रहा है। सन जब आता है तो बहुत ही बड़ी जॉब की अपॉर्चुनिटी बता सकता है, करियर में बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेसफुल सक्सेस होना, क्योंकि सन पैसों का फ्लो भी बताता है, अबंडेंस है आपकी लाइफ में, क्योंकि um, तो यहाँ पे आप काफ़ी ज़्यादा फुलफिल्ड, सेटिस्फाइड, आप खुश फील करोगे। और यहाँ पे आप एक डिफरेंट, आपकी पर्सनालिटी भी काफ़ी चेंज दिख रही है। दोनों मेजर अरकानाज हैं। सन के साथ में स्ट्रेंथ आया है। आप एक पॉइंट पे बहुत ही ज़्यादा अनस्टॉपेबल फील करने वाले हैं अपनी लाइफ में, जहाँ पे आपको लगेगा कि कोई मुझे अब रोक नहीं सकता है, अब जो मुझे चाहिए वो सारी चीज़ें मुझे मिल के रहेंगी। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस आपकी लाइफ में दिख रही है। अभी मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस हूँ क्योंकि हमारे, हम देखने वाले हैं कि ये किस एस्पेक्ट में होगा, क्या ये लव लाइफ में है, क्या ये करियर में है, ये सब हम देखेंगे। बट अभी मैं थीम डिस्कस करना चाहती हूँ कि उसके बाद में यहाँ पे टेम्परेंस की एनर्जी है और यहाँ पे सेवन ऑफ वांस की एनर्जी है। यहाँ पे एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो होने वाली है यहाँ पे वो ये है कि आप अपने लिए ना बहुत ज़्यादा स्टैंड लोगे ट्वेंटी फाइव में। अपने लिए स्टैंड लेना मतलब कि आप चाहे जॉब करते हो, चाहे आप फैमिली में हो, चाहे आप मैरिड हो, अपने इन लॉज के साथ में हो, आप अपने लिए स्टैंड लोगे, आप वही करोगे जो आपको करना है। आ, तो फॉर से कि आपका कोई ड्रीम है या फिर कोई चीज़ आपके लिए अच्छी है और um, आपकी फैमिली आपको अलाउ नहीं कर रही, आपके इन लॉज आपको अलाउ नहीं कर रहे, लाइफ आपको अलाउ नहीं कर रही है कि वो चीज़ करनी है, बट यहाँ पे you are standing for yourself. और ट्वेंटी फाइव मुझे इसीलिए भी स्पेशल लग रहा है क्योंकि आप ना स्टैंड ले रहे हो अपने ड्रीम्स के लिए, तो नो मैटर कि पूरी दुनिया में कोई आपको सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है, आप you know अपने ड्रीम्स को जीने वाले हो, आपको जो करना है आप वो करने वाले हो। तो यहाँ पे बहुत ही um, ऐसा दिख रहा है कि आप you don't care, मतलब लिब्राज आपको कोई मतलब नहीं है कि आपकी ज़िंदगी में कोई आपको सपोर्ट कर रहा है कि नहीं, आप वो कर रहे हैं जो आप करना चाहते हैं। आप बहुत ही ज़्यादा हाईली इंडिपेंडेंट भी दिख रहे हैं ट्वेंटी फाइव में, और इंडिपेंडेंस हो सकता है पैसों की वजह से भी आ रही हो आ, कि मैं इंडिपेंडेंट हूँ, मुझे किसी के वैलिडेशन की ज़रूरत नहीं है, मुझे जो करना है मैं वो करूँगी। तो यहाँ पे बहुत ही हाईली इंडिपेंडेंट एनर्जी आपकी दिख रही है। और यहाँ पे टेम्परेंस की एनर्जी भी है। टेम्परेंस की एनर्जी और सेवन ऑफ वांस की एनर्जी, दोनों एनर्जी साथ में आना मतलब कि कुछ कनेक्शंस होंगे जिनसे आप और ज़्यादा क्लोज जाएंगे और लाइफ में कुछ कनेक्शंस ऐसे हैं जिनसे आप और ज़्यादा दूर जाएंगे। आपकी लाइफ में ये पर्सनल रिलेशनशिप में भी चेंज आएगा, मतलब कुछ लोग होंगे जिनके आप बहुत ज़्यादा करीब आएंगे। यहाँ पे टेम्परेंस की एनर्जी है, दो लोग हैं आपस में मिल रहे हैं, आपस में बहुत ही अच्छा एक कनेक्शन फॉर्म कर रहे हैं, तो कुछ लोग आपके बहुत ज़्यादा करीब होंगे और एट द सेम टाइम कुछ लोग हैं जिनसे आप बहुत ज़्यादा डिस्टेंस बना लेंगे। मतलब कि जैसे कनेक्शंस होते हैं ना, जिसमें कनेक्शंस में um, सब कुछ ब्लैक एंड वाइट नहीं होता है। मे बी कोई ऐसा फ्रेंड है जिसके साथ मैं हैंग आउट कर रही हूँ बट वो मुझे इतना पसंद नहीं है, बट मैं हैंग आउट कर रही हूँ just for the sake of it. या फिर कोई मेरा कलीग है जो मुझे इतना पसंद नहीं है, जो मुझे डिमीन करता है, तब भी मैं उसके साथ घूम रही हूँ because वो मेरा कलीग है। तो ये चीज़ आपकी लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करती। आप अपने दिमाग में बहुत ज़्यादा क्लियर हैं कि कौन मेरे आ, कौन लोग हैं जो मेरे मेरे लिए इम्पॉर्टेंट है और कौन लोग हैं जो मेरे लिए बिल्कुल भी मैटर नहीं करते हैं। तो यहाँ पे क्लियर बाउंड्री आप सेट कर रहे हो in terms of personal connection Libras. उसके बाद में यहाँ पे फोर ऑफ वांस की एनर्जी है और एस ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी। आप में से काफ़ी सारे लोग you guys are getting married. यहाँ पे ट्वेंटी फाइव में अगर स्पेशली <laughs> क्योंकि सबसे मेन प्रिडिक्शन, ओ गॉड, मुझे एकदम से you know इस कार्ड की पॉजिटिविटी ने हिट किया। सो फोर ऑफ वांस की एनर्जी है यहाँ पे। फोर ऑफ वांस सेलिब्रेशन बताता है, एंगेजमेंट बताता है, मैरिज बताता है। तो यहाँ पे, और ये मैरिज ऐसी वैसी मैरिज नहीं है, ये मैरिज किसी ऐसे इंसान के साथ में या एंगेजमेंट किसी ऐसे इंसान के साथ में है जिसे जिसके साथ में आपका सोल कनेक्शन है, जिसके साथ आप करना चाहते हैं। तो यहाँ पे A lot of you are getting married या फिर गेटिंग इंगेज्ड, ये सबसे बड़ी प्रिडिक्शन है आपकी। हैप्पी फैमिली दिख रही है, रीयूनियन दिख रहा है, यहाँ पे सेलिब्रेशन दिख रहा है, पार्टीज़ दिख रही हैं, इंजॉय कर रहे हो आप अपनी लाइफ को। तो यहाँ पे भाई ऐसा भी हो सकता है कि आप एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन में आए, या फिर आपकी मैरिज हो या इंगेजमेंट हो, या फिर अगर आप ऑलरेडी किसी रिलेशनशिप में हैं तो वो रिलेशनशिप और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बने। यहाँ पे एक और चीज़ जो बहुत ही अच्छी हो रही है ट्वेंटी फाइव में आप, आपकी लव लाइफ में, वो ये है कि आपकी लव लाइफ के नो मैटर आप मैरिड हो, आप सिंगल हो, जो भी हो, आपकी लव लाइफ में आपको क्लैरिटी मिलेगी लिब्रास। तो अगर आपकी लव लाइफ ऐसी जगह पे स्टैंड करती है जहाँ पे आप क्लियर नहीं हो कि होने क्या वाला है, मुझे नहीं पता कि क्या होने वाला है मेरी लव लाइफ में, मुझे नहीं पता कि मेरा पर्सन कौन है, मुझे नहीं पता कि हमारा फ्यूचर है कि नहीं, मुझे क्लैरिटी नहीं मिल रही कि ये पर्सन मेरे लिए क्या फील करता है, मुझे क्लैरिटी नहीं मिल रही कि मेरे कनेक्शन का फ्यूचर क्या है। तो यहाँ पे आपको ट्वेंटी फाइव में बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। अगेन मेरे ख्याल से एक और चीज़ अगर हम ट्वेंटी फाइव को डिफाइन करें तो वो क्लैरिटी से होगा, क्योंकि आप क्लियर हो। यहाँ पे भी क्लियर थे आपके कौन मेरे फ्रेंड्स है, किन के साथ मुझे रहना है, किन के साथ मुझे नहीं रहना है, कौन मेरी सोल फैमिली है, कौन से फैमिली मेम्बर्स मेरे क्लोज हैं, यहाँ पे भी आप क्लियर थे और यहाँ पे भी आप क्लियर हो रहे हो अपनी लव लाइफ में। I think एक मेन चीज़ ट्वेंटी फाइव की ये है कि आपको लव लाइफ में क्लैरिटी मिलेगी और इस क्लैरिटी के साथ में आपका यूनियन, मैरिज होना, एंगेजमेंट होना या फिर कनेक्शन का और ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पे जाना, ये सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो क्लियर हो जाओगे आप, you know. उसके बाद में यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है और सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है। यहाँ पे आ, कोई ऐसा कनेक्शन है आपकी लाइफ में, इसको लिब्रास बहुत ही ध्यान से सुनना, कोई ऐसा कनेक्शन है आपकी लाइफ में जिस कनेक्शन को आप किसी इंसान को आप पहले से जानते हो। आ, ये कोई फ्रेंड हो सकता है, कोई आपके टीचर या मेंटर हो सकते हैं, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपके सिबलिंग हो सकते हैं, कोई ऐसा पर्सन जिसको आप पहले से जानते हो, काफ़ी पहले से जानते हो। ये पर्सन बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपको लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, ये पर्सन बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपको लाइफ में, आपको सपोर्ट करेगा लाइफ में। तो आपकी लाइफ में कोई ऑलरेडी पर्सन एग्जिस्ट करता है जो आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में, और इस पर्सन के सपोर्ट से आप और भी ज़्यादा लाइफ में आगे बढ़ोगे, या फिर ये पर्सन रहेगा आपके लिए। ये लिटरली कोई सिबलिंग, आपके भाई बहन हो सकते हैं, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, बट इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट सिस्टम इस इंसान का दिख रहा है कि ये पर्सन आपको बहुत सारी जगह पे ना you know आपको प्रोटेक्ट करेगा, आपको सिक्योर फील कराएगा या फिर आपको इमोशनल सपोर्ट देगा। ये आपकी लाइफ स्टोरी की टाइप लग रहा है जो मैंने सारे कार्ड्स देखे हैं, इवन दो मैं थीम की तरह देख रही थी, बट जो आपके सारे कार्ड्स निकल के आए हैं वो आपकी लाइफ स्टोरीज की तरह निकल के आए हैं। यहाँ पे जो स्टार्ट हमने किया था वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, तो ईयर स्टार्टिंग में कुछ चैलेंजेस आप फेस कर सकते हैं या फिर अभी कर रहे हैं, बट आगे हम जैसे जैसे जा रहे हैं चीज़ें इतने ज़्यादा हैप्पी मोमेंट्स आ रहे हैं कि फिर वो चैलेंजेस मैटर नहीं करते हैं। Okay, possessions, see, oh my god, can you see this? I love doing tarot readings क्योंकि मैंने आपको क्या बोला था कि मेरे इंट्यूशन में ऐसा आया है कि आप पैसों के मामले में आपका साल बहुत अच्छा रहेगा और यहाँ पे पोजेशंस ही आया है। Finances, potential for an increase in income, investment और सेविंग स्ट्रैटेजीज। यहाँ पे आपके पास में इतने पैसे आएंगे, आपके फाइनेंसेस अच्छे होंगे और यहाँ पे आपकी इनकम इंक्रीज़ होगी 2025 में। यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट भी करते हुए दिख रहे हो और सेविंग्स भी करते हुए दिख रहे हो, मतलब हमें पैसों की कोई दिक्कत नहीं है 2025 में। मैं करियर भी नहीं बोलूँगी, मैं मनी राइट अवे बोलूँगी कि पैसों के मामले में 25 बहुत अच्छा दिख रहा है आपका। <laughs> उसके बाद में है personal growth, building extraordinary personal identity, self confident in your highest self era. ये कार्ड सिर्फ एक और साइन के लिए और आया है और वो है वर्गोस <laughs> और ये कार्ड अगेन आपके लिए आया है। uh, ये कार्ड बताता है कि 2025 is going to be identity switch for you. आप अपने हाईएस्ट सेल्फ में स्टैंड करोगे, मतलब इतने सालों में आप जैसे भी दिखते थे 25 में आप अपने बेस्ट दिखोगे। आप में जितना इतने सालों में कॉन्फिडेंस था 25 में आप में सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस होगा। और ग्लो अप मतलब आप समझते हो क्या होता है, you know हमारा ग्लो अप होता है जहाँ पे हम अंदर से बाहर से बोलने के तरीके से, ड्रेसिंग सेंस से, हर तरीके से ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। तो आपका 25 वैसा दिख रहा है जहाँ पे आप बहुत ही ज़्यादा you know transformed हो, एक बेटर पर्सन हो, एक बेटर पर्सनालिटी हो, एक कॉन्फिडेंट पर्सनालिटी हो और एक मैग्नेटिक पर्सनालिटी हो Libras. तो यहाँ पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सनल ग्रोथ दिख रही है, पर्सनल आइडेंटिटी दिख रही है। मतलब जिस तरीके से लोग आपको देखते हैं अभी, आप में कुछ ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन आ जाएगा कि I think लोग शॉक्ड रह जाएंगे आपको देख के। और ये ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा इंटेंशनल है, आप करना चाहते हैं और आप करोगे। ऐसा नहीं है कि मैजिकली अपीयर हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा अपने लुक्स पे फोकस कर रहे हो और बहुत ज़्यादा अपनी हेल्थ पे फोकस कर रहे हो और अपने पर्सनालिटी को इम्प्रूव कर रहे हो। मटेरियल स्टेबिलिटी, एक और कार्ड आपका सेम um, मेरे इंट्यूशन से ही आया है <laughs> जो है मटेरियल स्टेबिलिटी। हमें एक और कंफर्मेशन मिला है। मटेरियल स्टेबिलिटी मतलब अगेन मटेरियलिस्टिक चीज़ों में कंफर्ट होना, स्टेबिलिटी होना, जैसे घर होना, गाड़ी होना, जितने पैसे हमें चाहिए एक बेटर ज़िंदगी जीने के लिए वो पैसे होना, ये सारी चीज़ें मटेरियल स्टेबिलिटी बताते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा एक जैसे कार्ड हैं और दोनों कार्ड सेकंड हाउसेस के हैं। तो अगेन आप, आपका जो सेकंड हाउस है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है जो कि फाइनेंसेस का है। उसके बाद में है Intimacy and trust, wow, possible for heightened intimacy. Okay, अभी यहाँ पे आया है intimacy and trust. Intimacy and trust 2025 एक ऐसा साल होगा जहाँ पे आप इंटीमेसी को एक्सपीरियंस करोगे और अम, ऐसे कनेक्शन में रहोगे जहाँ पे आप अपने पर्सन को ट्रस्ट कर सकते हो। पहले इंटीमेसी क्या होता है? इंटीमेसी वैसे तो लोग फिजिकल, फिजिकल होने को भी इंटीमेसी बोलते हैं, बट इंटीमेसी सिर्फ फिजिकल होना, आ, ये नहीं होता। इंटीमेसी मतलब ये होता है कि हम इमोशनली, अ, जैसे हैं वैसे किसी पर्सन के साथ में रह सकते हैं। वो पर्सन हमें अंडरस्टैंड कर रहा है, वो पर्सन हमें सेफ स्पेस दे रहा है, उस पर्सन के साथ हम ऑथेंटिक रह सकते हैं। You know, वो इतना डीप कनेक्शन है कि उस पर्सन के साथ में हम रियल रह सकते हैं, ऑथेंटिक रह सकते हैं। वो पर्सन हमारे इमोशंस को अंडरस्टैंड कर रहा है और इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है कि हम दोनों एक दूसरे के साथ में अपने इमोशंस को शेयर कर पा रहे हैं, वनरेबल हो, हो पा रहे हैं, अपनी प्रॉब्लम शेयर कर रहे हैं और एक दूसरे को स्पेस दे रहे हैं, you know, authentic होने के लिए। तो वो वाली इंटीमेसी आप एक्सपीरियंस करोगे अपनी लाइफ में, जो कि एक बहुत ही ब्यूटीफुल गिफ्ट है। You know, किसी ऐसे कनेक्शन में रहना जहाँ पे uh, वो पर्सन हमें अंडरस्टैंड कर रहा है, you know, जिसके साथ हमारी वो सोल लेवल पे इंटीमेसी है, ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा रेयर है। Because no matter किसी भी इंसान के पास कितना भी पैसा हो या कुछ भी हो, एट the end हम ह्यूमन्स हैं और हम क्रेव करते हैं कि कभी ना कभी हम हमारे कभी, oh my God, I am fumbling, I am so sorry, <laughs> कभी ना कभी हमारी लाइफ में वो वैसी चीज़ रहे कि कोई पर्सन है कि at the end of the day हम उसके पास जाके वो सुकून का समय बिता पाएँ या फिर इंटीमेसी हमें मिल पाए। और आपको यहाँ पे ट्रस्ट भी मिल रहा है, तो ट्रस्ट मिलना मतलब कि कोई ऐसा पर्सन अगेन जिसके साथ में, जिसे आप ट्रस्ट कर सकते हो, you know, वो पर्सन जेन्युइन है। तो ये गिफ्ट है 2025 आपको दे रहा है, जहाँ पे इंटीमेसी होगी आपके कनेक्शन में और ट्रस्ट होगा आपके कनेक्शन में। ये चीज़ तो आप फॉर श्योर 100% एक्सपीरियंस करोगे कि because जब मैं ये, अ, इस कार्ड को देख के मुझे, you know, कुछ कार्ड होते हैं ना जहाँ पे मुझे लगता है कि हाँ ये मोस्टली लोगों के लिए सच होगा, बट इस कार्ड से जो वाइब आ रही है मुझे वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आ रही है एंड ऐसी वाइब आ रही है मुझे Libras के ये सबके लिए सच होगा सच में। उसके बाद में है बिलीफ एंड वैल्यूज़। ये एक ऐसा भी साल होगा, I think मैं, ये आपका चैलेंज हो सकता है, ऐसी ये आपका चैलेंज भी हो सकता है, पर ये आपकी सबसे बड़ी ब्लेसिंग्स भी हो सकती है। लाइफ में हर एक चीज़, एनर्जेटिकली स्पीकिंग, स्पिरिचुअल लेवल पे बात करूँ तो, एनर्जेटिकली बात करूँ तो लॉजिक को एक बार साइड में रख देते हैं, अगर स्पिरिचुअली बात करूँ तो, um, आपकी लाइफ में बिलीफ सिस्टम पे आपकी पूरी ज़िंदगी खड़ी हुई है।
पूरी ज़िंदगी बिलीफ सिस्टम पे खड़ी हुई है। अभी तो खैर साइंटिस्ट भी इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं, सी आई ए के पेपर्स में ये सारी चीज़ें आई थी अभी, तो अब तो ये साइंटिफिक भी हो गया है, बट अभी सब लोगों को नॉलेज नहीं है कि ये साइंटिफिक हो गया, तो लोगों को लगता है कि यार ये सच नहीं होगा। बट बात ये है कि पूरी ज़िंदगी हमारी बिलीफ सिस्टम पे टिकी हुई रहती है। जिस चीज़ को हम बिलीव करते हैं वही चीज़ हमें मिलती है। अगर आज मैं इस चीज़ पे बिलीफ रखूं कि मैं डिज़र्व करती हूँ कि you know मैं इतने इतने पैसे कमाऊँ या लोग मुझे अच्छे से ट्रीट करें या फिर मेरा भी कोई बेस्ट फ्रेंड बने, मेरा भी कोई पार्टनर बने, अगर मैं इस चीज़ पे बिलीव करती हूँ तो ये चीज़ मुझे बहुत ही आसानी से मिल सकती है। बट अगर मैं इस चीज़ पे बिलीव नहीं करती हूँ, मुझे हमेशा डाउट रहता है कि I don't think so कि मैं मुझे you know कोई अच्छा पर्सन मिलेगा, अभी मेरे तो एक्सपीरियंसेस बहुत ख़राब रहे। तो जब भी हम you know अर्थ पे आते हैं तो हमारा बिलीफ सिस्टम धीरे धीरे करके बनता जाता है जैसे जैसे हम बड़े हो जा होते जाते हैं। ये बिलीफ सिस्टम कई बार हमारे पेरेंट्स के कारण भी बनता है। जैसे फॉर से कि अगर मैं एक बहुत ही you know middle class family में पैदा हुई हूँ तो मेरे पेरेंट्स मुझे बोलेंगे पैसा कमाना मुश्किल होता है, पैसे पता है पैसे कितने मुश्किल से आते हैं, तो फिर एक बिलीफ सिस्टम बनता जाता है कि हाँ पैसे कमाना बहुत मुश्किल है। फिर हो सकता है मुझे और भी करियर में फेलियर्स मिल गए आगे जाके, तो मेरे मेरे लिए और ये एक बिलीफ सिस्टम बन गया कि भाई पैसे तो मेरे लिए पैसे कमाना तो बहुत मुश्किल है। तो इस बिलीफ सिस्टम के हिसाब से ही मैं चीज़ों को अट्रैक्ट करूँगी और ये सच है। तो यहाँ पे आपका बिलीफ सिस्टम बहुत ज़्यादा मैटर करता है 2025 में, और मैटर नहीं करता है, आप अपने बिलीफ पे काम कर रहे हो। 25 में आपकी सोच ट्रांसफॉर्म होगी। मुझे नहीं पता कि कैसी हो रही है, कैसे हो रही है, पर लाइफ का आपके कोई एस्पेक्ट है या पूरी ज़िंदगी है जहाँ पे आप अपने आप को डिजर्विंग नहीं समझते हो। इसका सबसे सीधा एग्जाम्पल ये है कि कहीं आप बहुत ही अच्छी पॉजिटिव रीडिंग देख रहे हो तो आपके दिमाग में सबसे पहले ये आ रहा है कि I don't know ये रीडिंग सच होगी कि नहीं मेरे लिए। तो अगर ये चीज़ आ रही है मतलब कि हमारा बिलीफ सिस्टम में थोड़ी सी गड़बड़ है, और लाइफ आपको, यूनिवर्स आपको ऐसे साइंस देंगे, आप ऐसे लेसन्स देंगे कि ये चीज़ बार बार आपके सामने आएगी कि मुझे अपने बिलीफ सिस्टम को बेटर करना है, मुझे पॉजिटिव रहना है, you know मुझे अपने सबकॉन्शियस को रीप्रोग्राम करना है। तो ये आपका एक लेसन है जो आप करेंगे 25 में। या तो आप नॉर्मली करेंगे या तो यूनिवर्स आपको ऐसी पोजीशन में डाल देंगे जहाँ पे आपका बिलीफ सिस्टम चेंज करने के अलावा आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा। क्योंकि जब हम लेसन्स नॉर्मली नहीं सीखते हैं तो यूनिवर्स का फिर अपना तरीका होता है हमें लेसन्स सिखाने का। <laughs> तो तो ये एक बड़ा आम, आम, साल रहेगा जहाँ पे आप अपने बिलीफ सिस्टम को चेंज करोगे कि नहीं मैं डिज़र्व करती हूँ, नहीं मेरे साथ चीज़ें अच्छी होगी। तो एक पॉजिटिव माइंडसेट को डेवलप करते हुए आप आप दिख रहे हो ट्वेंटी फाइव में। और यस, ये बहुत बड़ी चीज़ है। उसके बाद में है इम्पोर्टेंस ऑफ रूटीन। ओके, तो यहाँ पे आपके लिए बहुत सारी अच्छी चीज़ें आई हैं रीडिंग में, बट आपका अगेन जो लेसन है या जो चैलेंज है वो है इम्पोर्टेंस ऑफ रूटीन।
ये कार्ड ये बता रहा है हमें लिब्रास के जितना सॉलिड आपका रूटीन रहेगा 2025 में, उतनी खुशियों भरी आपकी ज़िंदगी होगी और उतनी अबंडेंट आपकी लाइफ होगी और उतनी सक्सेसफुल आपकी लाइफ होगी। और इम्पोर्टेंस ऑफ रूटीन सिर्फ सक्सेसफुल होने के लिए नहीं है, इम्पोर्टेंस ऑफ रूटीन खुश रहने के लिए भी है। और ये कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और थोड़ा मैं ज़्यादा टाइम लूँगी इस पॉइंट को समझाने के लिए, because अभी बहुत सारे फीडबैक ऐसे मिल रहे हैं कि मैम रीडिंग छोटी करो, आप ओवर एक्सप्लेन कर देते हो, but I think importance of routine समझाना बहुत ज़रूरी है। अब देखो, ऐसे बोले कि रूटीन अच्छा होना चाहिए आपका, अब रूटीन मतलब सुबह जल्दी उठो, अपने काम करो, तो ये सिर्फ प्रोडक्टिविटी के लिए नहीं है, ये खुश रहने के लिए भी है। आप नोटिस करोगे कि जब आपका एक प्रॉपर रूटीन है, आप सुबह उठ रहे हो, आप शायद योगा कर रहे हो, ओ सॉरी वर्कआउट कर रहे हो या ऐसी कुछ एक्टिविटीज़ कर रहे हो ना, तो उस टाइम पे एक डोपामिन, डोपामिन हिट मिलता है जो कि आपको खुश रखता है। और इसीलिए खुश, खुश रहने के लिए भी, you know, positive रहने के लिए भी सुबह जल्दी उठना या कुछ एक्टिविटीज़ करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। एट द सेम टाइम ये आपकी करियर ग्रोथ के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप ज़्यादा प्रोडक्टिव रह सकते हो, आप सुबह उठोगे तो बहुत सारी चीज़ें, you know, importance of routine के बारे में हमें डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, बट आपके लिए ये बहुत ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लिब्रास। मुझे नहीं पता कैसे, मुझे नहीं पता ये आपके करियर से रिलेटेड है, आपकी ट्रांसफॉर्मेशन जो बॉडी और सोल और आइडेंटिटी शिफ्ट हो रहा है उस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर ये किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है मुझे नहीं पता, बट यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं कि आपके लिए जितना अच्छा आपका रूटीन होगा, जितने आप डिसिप्लिन्ड होगे, उतना ज़्यादा अबंडेंस आएगा आपकी लाइफ में और उतने ज़्यादा आप खुश रहोगे अपनी लाइफ में। Are you getting me? तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे I think आपकी रीडिंग अच्छी आई है। अभी चैलेंजेस क्या-क्या थे हम फिर से डिस्कस करेंगे। मैं चाहती हूँ कि अब आप अपने लेसन्स और चैलेंजेस को याद रखो, क्योंकि किसी भी साल में हम कदम रखते हैं और हम लेसन्स और चैलेंजेस को अगर याद रखते हैं तो बहुत ही आसान हो जाती है ज़िंदगी, you know. अभी आपके लिए आया है टेम्परेंस। टेम्परेंस आपके लिए यहाँ पे भी आया था। टेम्परेंस क्या स्टोरी बोल रहा है? टेम्परेंस स्टोरी बोल रहा है टेन ऑफ कप्स की। अभी बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस हो गया है कि आप एक हैप्पी रिलेशनशिप में रहने वाले हैं 25 में, और आपके लिए अब ये बिग डील नहीं है एक अच्छे लविंग कनेक्शन में रहना। अभी अ, मुझे और थोड़े क्लूज़ मिल गए। यहाँ पे टेम्परेंस था और मैंने आपको बोला था कि आपका किसी पर्सन के साथ में कनेक्शन है जो बहुत ही अच्छा बन रहा है। यहाँ पे टेम्परेंस आया है और यहाँ पे टेन ऑफ कप्स आया है, मतलब आप बहुत ही हैप्पी कनेक्शन में हो। ये दोनों कार्ड ये भी बता सकते हैं कि अगर आप बहुत टाइम से मैरिड थे और आपकी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही थी या फिर आपकी फैमिली में इश्यूज आ रहे थे, तो बहुत ही हारमोनियस कनेक्शंस आपके रहेंगे, एक बैलेंस आएगा कनेक्शन में। बट I think आप में से मैक्सिमम लोगों के लिए ये चीज़ आपकी रोमांटिक लाइफ में हो रही है। हमने पहले भी इंटीमेसी की बात की थी लिब्राज, ये आपके लिए ईयर बहुत ही अच्छा होने वाला है आपकी लव लाइफ से रिलेटेड। और, um, यस, और यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल है और किंग ऑफ सॉर्ड्स है। आप अपनी लाइफ में, आ, आपकी लाइफ में ना कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस भी आपको लेने होंगे 2025 में, जो कि आपके लिए धर्म संकट वाली चीज़ हो सकती है कि ये चूज़ करूँ या फिर ये चूज़ करूँ, समझ में नहीं आ रहा कि क्या चूज़ करूँ। तो एक धर्म संकट वाली परिस्थिति आपके सामने आ सकती है और कोई इंपॉर्टेंट डिसीजंस होंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइफ ट्रांसफॉर्मिंग होंगे जो आप लोगे 25 में। और उसके बाद में है हायरोफेंट और साथ में है द हर्मिट। हायरोफेंट और हर्मिट दो बहुत ही अगेन अपोजिट एनर्जीज हैं जो कि आपकी लाइफ को रिप्रेजेंट कर रही है। आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव का कुछ समय ऐसा जाएगा जहाँ पे आप हर्मिट एनर्जी में हो। हर्मिट एनर्जी मतलब बहुत सारे लोगों से बात नहीं कर रहे हो और you know थोड़ा सॉलिट्यूड में हो, अपने आप में ज़्यादा रह, रह रहे हो, अपने you know काम पे ज़्यादा फोकस कर रहे हो, बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं। बट जैसे जैसे आपका साल आगे बढ़ रहा है, यहाँ पे आप ज़्यादा लोगों से मिल रहे हो, ज़्यादा सोशल हो रहे हो, तो ये दोनों चीज़ का बैलेंस मुझे यहाँ पे दिख रहा है। अच्छा, एक मेरे इंट्यूशन ने अभी एक मैसेज दिया है कि आपको अपनी लव लाइफ में कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने पड़ सकते हैं। हम्म, तो यहाँ पे कुछ डिसीजंस होंगे जो आप लोगे। यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है और सिक्स ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है। देयर इज़ हाई चांस कि आपकी लाइफ में कोई वर्गो, टॉरस या कैप्रिकॉन रहे, बट यहाँ पे और भी साइंस है, यहाँ पे सेजिटेरियस भी है, यहाँ पे खैर टॉरस भी है। तो किसी पर्सन के साथ में ये बहुत ही अच्छा सा एक्सचेंज हो रहा है। किंग ऑफ पेंटिकल है और सिक्स ऑफ पेंटिकल है, किसी पर्सन के साथ में एनर्जी एक्सचेंज आप कर रहे हैं। तो यहाँ पे एनर्जी एक्सचेंज वो प्यार वाली एनर्जी भी हो सकती है कि आप लविंग रिलेशनशिप एक्सचेंज कर रहे हो, या फिर ये um, आपके बिजनेस जॉब से भी रिलेटेड हो सकता है जहाँ पे आप किसी के साथ में कोलैबोरेट कर रहे हो, कोई आपका बिजनेस पार्टनर है। तो अगेन यहाँ पे पार्टनरशिप दिख रही है और ये पार्टनरशिप बहुत ज़्यादा अबंडेंस लेके आ रही है। तो अगर आपको कोलैबोरेशन करने का मौका मिलता है या फिर किसी के साथ मिलके कुछ काम करने का, प्रोजेक्ट करने का मौका मिलता है, तो उस चीज़ को करिएगा, बिकॉज यहाँ पे ब्यूटीफुल एक्सचेंज ऑफ एनर्जी दिख रहा है। बट आई थिंक मेरे लिए ये चीज़ आपकी लव लाइफ से रिलेटेड है। अभी हम यूनिवर्स के मैसेजेस आपके लिए देखेंगे। मुझे आपका 2025 टू बी ऑनेस्ट अच्छा दिख रहा है, बट अपने लेसन्स को याद रखिएगा बस। और टू बी ऑनेस्ट मुझे ना आपकी लाइफ में आपकी एक ऐसी रीडिंग है जहाँ पे मुझे लेसन्स भी कुछ खास इतने दिख नहीं रहे हैं जो आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। एक एडिक्शन वाला पॉइंट था, उसको याद रखिएगा। दूसरा, अपने बिलीफ सिस्टम को पॉजिटिव रखिए। डू रिमेंबर कि आप सबकॉन्शियसली अपने बारे में जो सोचोगे ना उतना आपको मिलेगा, फॉर श्योर मिलेगा। मूव ऑन करने में स्टार्टिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, उसके अलावा मुझे कोई लेसन्स नहीं दिख रहे हैं, बट लेट्स सी कि यूनिवर्स के मैसेज में हमको कुछ दिख जाए तो।
Okay, we have wish, your heart desire is ready to come true. ये यूनिवर्स का मैसेज है कि 2025 में आपका दिल जो चाहता है, जो आपकी डिज़ायर है, जो आपकी विश है, वो पूरी होगी। Can you imagine this? So बहुत ही प्यारा कार्ड है, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। बट आपकी कोई ऐसी विश है जो आप बहुत दिल से मांग रहे हो कि ये चीज़ चाहिए भगवान, ये चीज़ दे दो, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे मिलते हुए दिख रही है। उसके बाद है सेलिब्रेशंस। अगेन एक बहुत ही अच्छा कार्ड आया है सेलिब्रेशंस का। You are ready to bring new and exciting things into your life. यहाँ पे यूनिवर्स का मैसेज है कि आपकी लाइफ में बहुत सारी एक्साइटिंग और नई चीज़ें आ रही हैं और बहुत सारा सेलिब्रेशन वाला टाइम आ रहा है। ऊ, dragonfly, have confidence during this time of great joy, renewal and connection to spirit. आप बहुत ज़्यादा यूनिवर्स से कनेक्टेड रहेंगे 25 में, रिन्यूअल है फॉर श्योर, ये सारी चीज़ें। अभी यूनिवर्स आपको समहाउ अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखने को बोल रहे हैं या एट प्रेजेंट अपनी लाइफ पे कॉन्फिडेंस रखने को बोल रहे हैं कि कॉन्फिडेंट रहिए कि आगे बहुत सारी ग्रेट चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही है। अगेन I think universe आपको इस चीज़ पे बिलीव करने के लिए बोल रहे हैं कि आपके लिए बहुत सारी अच्छी चीज़ आ रही है। Judgement, soul searching will bring inner peace to many areas of your life. मैंने यहाँ पे भी हर्मिट देखा था और मैं चाहती थी कि मैं हर्मिट को एक्सप्लेन करूँ अच्छे से, बट then मेरे कुछ रिस्ट्रिक्शंस हो जाते हैं जब भी मैं इस टाइप की रीडिंग करती हूँ, क्योंकि फिर सब लोग वही रीडिंग लंबी हो रही है, दिस एंड that. But क्योंकि अब यहाँ पे जजमेंट आया है और सोल सर्चिंग वाला पार्ट आया और यहाँ पे क्योंकि हर्मिट था, सी अभी ना एक 2025 की बहुत ही इम्पॉर्टेंट एनर्जी मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि ये कार्ड आया है यहाँ पे, वो ये है कि आप 2025 में बहुत ज़्यादा सोल सर्चिंग वाले मोड में जाओगे एक बार, जहाँ पे आप एकांत में रहोगे, आप सॉलिट्यूड में रहोगे और यूनिवर्स से कुछ सवाल करोगे, अपनी लाइफ को अंडरस्टैंड करोगे, अपनी लाइफ को इंट्रोस्पेक्ट करोगे, और वो टाइम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। देयर इज़ ए चांस कि आप में से कुछ लोग सोलो ट्रैवल करने चले जाएं। देयर इज़ ए चांस कि कुछ दिन आप लोगों से बोलें कि मुझे किसी से भी बात नहीं करनी है, बिकॉज आप बहुत ज़्यादा इंट्रोस्पेक्शन मोड में दिख रहे हो और ये आपके लिए ज़रूरी भी है क्योंकि सोल सर्चिंग, आप सोल सर्चिंग करते हुए दिख रहे हो और यहाँ पे यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं कि आप सोल सर्चिंग करोगे तो इनर पीस आएगा आपके अंदर और आपको आंसर्स भी मिलेंगे। तो अगर आपका मन कर रहा है मुझे कुछ दिन अकेले रहना है, अगर आपका मन कर रहा है कि मुझे सोल सर्चिंग करनी है, अगर आपका मन कर रहा है कि मुझे घूमने जाना है अकेले, मुझे किसी कॉफ़ी शॉप में जाके बैठ के अकेले बैठ के कॉफ़ी पीनी है, मुझे किसी लाइब्रेरी में जाके बुक पढ़नी है, you know, मुझे, um, वॉक पे जाना है अकेले, मुझे कोई नहीं चाहिए, तो ये चीज़ करिए because ये इंट्रोस्पेक्शन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्पेशली uh, मैंने इस चीज़ को हल्के में बताया था आपको, बट ये इंपॉर्टेंट है because यहाँ पे ना आप किसी चीज़ से हील कर रहे हो और आगे बढ़ रहे हो और आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। यूनिवर्स ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ, यूनिवर्स ये चीज़ क्यों सक्सेसफुल नहीं हुई, या फिर ये पेनफुल चीज़ मैंने क्यों एक्सपीरियंस की, ये आपके दिमाग में क्वेश्चंस आ रहे हैं, मेरे साथ ही क्यों हुआ ऐसा, कोई ना कोई चीज़ है उसकी वजह से। और आप शायद ये भी बोल रहे हैं यूनिवर्स से कि देखो मेरे लिए मूव ऑन करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अगेन ये साइड नोट है, ये वाला मैसेज सबके लिए नहीं होगा, बट आप ऐसे बोल रहे हो मेरे लिए मूव ऑन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, मुझे पता ही नहीं है कि आगे मेरी लाइफ में क्या होने वाला है, मैं इस एरिया को लेके बहुत ज़्यादा लॉस्ट फील कर रही हूँ, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि आगे मेरा कोई फ्यूचर है भी या नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अंधेरा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। और आप जब इस एनर्जी में हो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए इस एनर्जी में जाना जहाँ पे आप हर्मिट की एनर्जी में हो और आप अकेले बैठ के सोच रहे हो कि भाई ये क्यों हुआ और आगे क्या है। मतलब rather than crying about it, rather than कि, अम, रोना कोई बुरी बात नहीं है, but rather than, uh, ruminating about it कि पास में ये हुआ वो हुआ, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप थोड़ी सी सोल सर्चिंग करो और यूनिवर्स से उस कनेक्शन को फील करो, क्योंकि अल्टीमेटली यूनिवर्स आपको ये सजेस्ट करें कि आपके लिए सोल सर्चिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Um, और, um, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बैठ के ये सोचना कि जो हुआ क्यों हुआ और आगे क्या होने वाला है। ओके, उसके बाद a journey is indicated either, okay, तो ये इंट्रोस्पेक्शन इसीलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप अपनी लाइफ का कोई एक चैप्टर क्लोज कर रहे हो, फॉर श्योर आप मूव ऑन कर रहे हो किसी चीज़ से, कुछ भी चीज़ हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ, आप किसी चीज़ से मूव ऑन कर रहे हो और आपकी ये नई जर्नी स्टार्ट हो रही है, क्योंकि यहाँ पे प्लेन है और ये बता रहा है कि आपकी एक नई जर्नी स्टार्ट हो रही है। बट उस नई जर्नी के शुरू होने से पहले हमें इंट्रोस्पेक्ट करना ज़रूरी है कि जो पास्ट में गलत हुआ है उसमें हमारे क्या लेसन्स थे, हमने क्या सीखा और अभी हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं, you know, आगे हम किस माइंडसेट से आगे बढ़ रहे हैं। तो क्योंकि यहाँ पे, अ, अच्छे कार्ड्स हैं, नई जर्नी है, इसीलिए उस नई जर्नी को शुरू करने से पहले वो इंट्रोस्पेक्शन वाला टाइम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लिब्रास। ओके, और उसके बाद में है fool, have the courage to embrace change. अभी यहाँ पे यूनिवर्स का मैसेज है जो कि कुछ लोगों के लिए चैलेंजिंग हो सकता है, बट ये है एक बहुत ही बड़ी blessing. Have the courage to embrace change. अपने अंदर इतनी हिम्मत लाओ, इतनी करेज लाओ कि जो यूनिवर्स बदलाव अपनी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में लेके आ रहे हैं, उस बदलाव पे आप ट्रस्ट कर सकें कि यस चीज़ें बदल रही हैं, बट मुझे भरोसा है कि मेरी ज़िंदगी बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही है। तो आपसे यूनिवर्स यहाँ मांग रहे हैं ये चीज़ कि भरोसा करो कि जो चेंजेस हो रहे हैं आपकी लाइफ में वो आपके लिए बहुत अच्छे साबित होंगे। रिस्क लेने की ज़रूरत है, एडवेंचरस होने की ज़रूरत है। हमें सिर्फ you know अपने कंफर्ट जोन में बैठे नहीं रहना है। अब अगेन मैं ये चीज़ मैं ओवर एक्सप्लेन करने वाली हूँ गाइज, तो अगेन सी देखो एक एग्जाम्पल um, देके बताती हूँ कि फॉर से कि एक मैं कनेक्शन में हूँ, you know ऐसा एग्जाम्पल दे रही हूँ कि सबको समझ में आए। मैं कनेक्शन में हूँ, उस कनेक्शन में मुझे वो चीज़ें नहीं मिल रही हैं जो मैं एक पार्टनर से चाहती हूँ, मुझे वो प्यार नहीं मिल रहा है, वो वैलिडेशन नहीं मिल रहा है और कहीं ना कहीं ये कनेक्शन टॉक्सिक होता जा रहा है। पर मैं इस कनेक्शन में हूँ क्योंकि मैं बहुत सालों से इस कनेक्शन में हूँ। ये पर्सन चाहे टॉक्सिक हो पर मेरा कंफर्ट जोन बन चुका है। जब भी मैं इस कने इस पर्सन को छोड़ के मूव ऑन करने के बारे में सोचती हूँ तो मैं घबरा जाती हूँ, क्योंकि मैं सोचती हूँ पता नहीं फ्यूचर में मुझे कोई अच्छा इंसान मिलेगा कि नहीं, हो सकता है कि कोई भी ना मिले, हो सकता है कि प्यार मेरी लाइफ में लिखा ही ना हुआ हो। ये सारी चीज़ें सोच के मैं उसी कनेक्शन में हूँ। बट यहाँ पे यूनिवर्स आपको क्या बोल रहे हैं कि यस, उस कनेक्शन को छोड़ो और अपने फ्यूचर को कि फ्यूचर में मुझे प्यार मिलेगा कि नहीं, फ्यूचर में मुझे कैसा इंसान मिलेगा, फ्यूचर को एडवेंचर की तरह देखो, एक्साइटमेंट की तरह देखो, ना कि फियर की तरह देखो। Are you getting me? कि अगर मैं अनसर्टन हूँ लाइफ में कि मेरे करियर का क्या होगा, मेरी लव लाइफ का क्या होगा, तो उसको फियर से, डर से नहीं देखना है, उसको एडवेंचर से देखना है और एक्साइटमेंट से देखना है कि यार कितना एडवेंचरस है, मुझे पता ही नहीं आगे क्या होने वाला है, आगे तो कुछ भी हो सकता है, you know कुछ भी अच्छा हो सकता है। तो एक वो एटीट्यूड अपने अंदर लाना जहाँ पे अपनी लाइफ की इनस्टेबिलिटी को, कि मेरा ये लाइफ का एस्पेक्ट स्टेबल नहीं है, इसको डर से नहीं देखना है, एक्साइटमेंट एक्साइटमेंट से देखना और यूनिवर्स को बोलना है कि universe show me your magic, मुझे बताओ कि अब क्योंकि कुछ भी सर्टन नहीं है तो आप क्या बेस्ट कर सकते हो, I want to see your best. और यहीं पे आपका ये वाला रोल आ जाता है बिलीफ सिस्टम का, कि जहाँ ये आपका लेसन आ जाता है बिलीफ सिस्टम का, जहाँ पे हमने देखा था कि आपको अपने बिलीफ सिस्टम पे काम करना है, अपने सबकॉन्शियस को रीप्रोग्राम करना है कि आपका एटीट्यूड जो है ना वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पॉजिटिव हो सके। मुझे कार्ड नहीं मिल रहा <laughs> बट हमने बिलीफ सिस्टम के बारे में डिस्कस किया था, राइट। तो ये फूल का कार्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट कार्ड है आपके लिए, ये न्यू बिगनिंग्स बताता है, बट उस न्यू बिगनिंग के पहले न्यू बिगनिंग को पूरी हंड्रेड परसेंट पॉजिटिविटी के साथ में you know देखने की ज़रूरत है। मैं दो तीन दो कार्ड और लूँगी सिर्फ, क्योंकि मुझे ये इससे लेना है हमें कार्ड, ये यूनिवर्स का मैसेजेस डेक से हमें कार्ड्स लेना है। Let's see two more cards. And guys please, I really, अगर इस रीडिंग से आपको कोई भी वैल्यू मिली है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैंने आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव की लव रीडिंग का पिक अ कार्ड ऑलरेडी बनाया है, तो आप वो देख सकते हैं। Trust all will be well, इतना भरो, यूनिवर्स आपको क्या बोल रहे हैं, क्यों ये डेक हमें लेने का इंट्यूशन आया? Trust all will be well, इतना यूनिवर्स पे भरोसा रखो कि सब कुछ बहुत अच्छा होगा, बस इतना भरोसा। ये ट्रस्ट आपसे यूनिवर्स मांग रहे हैं, जो कि फूल के कार्ड से भी मांग रहे थे और इस कार्ड से भी मांग रहे हैं। उसके बाद में है take a reality check. Take a reality check is more like soul searching. तो जो रियलिटी चेक, बैठ के सोचने की ज़रूरत है कि क्या हुआ है लाइफ में, क्यों हुआ है, क्या लेसन्स थे।
क्या हम कर सकते थे हमने नहीं किया, जिससे कि आप उन चीज़ों को रिपीट ना करो। बॉटम ऑफ the deck में है प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड। ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करिए, thank you बोलिए जो भी चीज़ है उसके लिए। लाइफ को एक पॉजिटिव परसेप्शन से देखिए। Okay, so this is it for this reading Libras, and all the very best. I am hundred percent sure कि आपका ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव बहुत ही अच्छा जाएगा। और जहाँ तक रही कुछ लेसन्स की बात, आप और मैं मिल के नेविगेट करेंगे and I always help you कि कैसे नेविगेट करना है इन सारे लेसन से। Okay, so I am always there and I am happy for you, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें चेंज होंगी आपकी लाइफ में ट्वेंटी फाइव में। ट्वेंटी फाइव एक एक्टिव ईयर दिख रहा है आपके लिए, जहाँ पे uh, काफ़ी कुछ होगा। So yes, all the best, take good care of yourself and I will see you next time. Bye.